आज सुबह से ही nagpur और जिले के आसपास के हजारों युवा युवतियां परिवार के साथ पेंच नदी किनारे बसे धोगरा तीर्थ स्थल पर पर्यटन के लिए आए थे,
जहां हजारों की संख्या में पर्यटक परिवार के साथ मौज मजा और दर्शन भी करने आते रहते हैं। वहीं मित्रों के साथ सागर हरिकृष्ण गिरी उम्र 23 साल बैलवाड़ा पोस्ट गुमथी जिला nagpur का रहने वाला था, जो पेंच नदी के पानी में नहाने के लिए उतरा था। साथ ही मित्र भी नहाने पानी में गए थे, जहां पानी का डोह होने का अंदेशा न होने से सागर पानी की गहराई में गया, जहां पानी में डूब जाने से उसकी मौत हो गई। सभी युवा छुट्टी होने से दर्शन के लिए यहाँ आए थे। पेंच नदी किनारे बड़े पैमाने पर पानी में डो है जो दिखाई नहीं देती। यहाँ आने वाले लोगों को पता नहीं होता कहाँ डो है, फिर भी नहाने के लिए पानी में उतरकर नहाते हैं। फिर गहरे पानी में धंसने से मौत होने का सिलसिला लगातार होता रहता है। जो लगातार पारशिवनी स्थित पेंच नदी में मरने वालों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। 26 जनवरी होने से कुछ युवकों के साथ मृतक धोगरा यहां मौज मस्ती करते समय पानी में नहाने के लिए उतरे। कुछ देर नहाने के बाद कुछ युवक पानी के बाहर आए, पर मृतक सागर पानी में तैरता रहा, पर उसे पानी की गहराई का अंदेशा न होने से मृतक सागर पानी के डोह में डूबता गया, जहां कुछ देर बाद मृतक दिखाई न देने से साथी मित्र बचाव के लिए मदद मांगते रहे, पर वहां कोई भी नहीं होने से आखिरकार मृतक सागर की पानी के डोह में ही मौत हो गई। कुछ देर बाद इस घटना की सूचना पारशिवनी पुलिस को दी गई। तभी मछुआरों की मदद से मृतक सागर का शव पानी में तलाशा गया। पानी में मछुआरों ने बड़ी मेहनत से मृतक का शव ढूंढ निकाला। वहीं सागर को पानी के बाहर निकाला, तब तक सागर की मौत हो चुकी थी। पारशिवनी पुलिस विभाग के पुलिस निरीक्षक संतोष वैरागड़े, पुलिस उप निरीक्षक ज्ञानोबा परनाटे घटनास्थल पर दलबल के साथ मौजूद थे। मृतक का शव पारशिवनी ग्रामीण अस्पताल लाया गया, जहां उसका शव विच्छेदन कर शव को परिवार वालों को सौंप दिया गया। घटना की जांच पारशिवनी पुलिस सिपाही हरीश सोनभद्र, पुलिस हवलदार प्रभाकर झाड़े कर रहे हैं।
5 जण आतापर्यंत मृत्युमुखी झालेले आहे. ह्या डोहाकडे तीर्थक्षेत्र घोगरा कमिटींनी लवकरात लवकर डोह बुजवावे, त्यावर काही कार्यवाही करण्यात यावी व तसंच सालेही ग्रामपंचायत यांनी यावर लक्ष देऊन डोह बुजवण्यात याव्या व इथे डोह न बुजवल्यास.
इतरही ठिकाण आहे, या ठिकाणी गोवा भिवसन आहे, पेंच आहे, ठिकाणी पर्यटक येतात. या ठिकाणी सुद्धा साधारण 12 ते 15 कर्मचाऱ्यांचा स्टाफ लावलेला आहे. परंतु हा परिसर एवढा विस्तीर्ण आहे का प्रत्येकच ठिकाणी पोलीस उपलब्ध असू शकत नाही. ज्या ठिकाणी अशा घटना घडल्या त्या ठिकाणी आम्ही बॅनर्स, बोर्ड्स पण लावलेले आहे, बॅरिकेड्स केलेले आहे. असे जर 1.5-2 किलोमीटर लांब येऊन कोणी जर असे धाडस करत असतील तर त्या ठिकाणी तर अशा ठिकाणी नागरिकांनी सजग होणं आवश्यक आहे. सोबतच मला ग्रामपंचायतचे जे सरपंच, सचिव आहे, या देवस्थान कमिटीचे जे देवस्थानचे पुजारी आहे, ह्या सगळ्यांची पण मी कालच मीटिंग घेतली, त्यांना पण काही उपाययोजना करायला सांगितलेलं आहे या ठिकाणी. परंतु अद्यापपर्यंत काही त्यांच्यापैकी कोणी येऊन उपाययोजना केल्याचे दिसून येत नाही. जे काही केलेलं आहे ते आम्ही आमच्या माईकवर अनाऊन्सिंग करणे, पार्किंगची व्यवस्था करणे आणि बंदोबस्त जेवढा देता येईल तेवढा देऊन आम्ही प्रिकॉशन्स घेतलेले आहे.
INBCN news के लिए पारशिवनी से रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।